रविवार को दुनिया के महानतम स्पिनर्स में से एक शेन वॉन को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में अंतिम विदाई दी गई। इस मौके पर उस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान आलन बॉर्डर, मार्क टेलर, माइकल क्लार्क और मार्क वो भी शामिल थे। इस दौरान जैकसन ने हाथ में गेंद ले रखी थी। जैकसन ने पिता की क्रिकेट बॉल और गॉल्फ स्टिक उनके ताबूत के पास रखी। वोन की बेटे और बेटियां आखों में आसू लिये शद्धान जली देते हुए नजर आए। जैकसन अपने दिवंगत पिता के कॉफिन को प्यार से चूमते दिखे। उनकी छोटी बेटी समर रोती हुई नजर आई। वही उनकी बड़ी वेटी ब्रोक संग्लासिस पहने हुए थी। इस निजी कारेक्रम के दौरान ग्लासिक गाना दी बेस्ट बैक्राउंड में बजाया गया। इसके अलावा बिल मेटले और जेनिफर वॉन का दे टाइम आफ माइ लाइफ भी बैक्राउंड में बजाया गया। वहीं वॉन की पूर्वमंगेतर एलिजवेट हरले ने इस अंतिम यात्रा में शामिल ना हो पाने को लेकर अफसोस चताया। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि इस बात से उनका दिल दुखता है कि वो रविवार को वॉन को आखरी बार नहीं देख पाई। बता दें, 30 मार्च को मेलबर्न क्रिकेट ग्राउन में शेन वॉन को रज की सम्मान के साथ सरवजनिक शद्धंजरी दी जाएगी। थानिय मीडिय रिपोर्ट के मताबिक, MCG के मैदान पर लाखों की संख्या में फैंस के आने की उम्मीद है। इस मैदान में वॉन की काफी यादे जुड़ी हुई है। मेलबर्न में ही वॉन ने 2006 में इंग्लैन के बलेबाज आंड्रियू स्ट्राउस को आउट करके टेस्ट क्रिकेट में 700 विकेट पूरे किये थे। वॉन का निधन चार मार्च को थाइलेंड में हुआ वो महज 52 साल के थे। बताया जाता है कि हार्ट अटैक के कारण उनकी जान चली गई। विकेट भी है। नियूस तक भी रोग।